जी हाँ दोस्तों, बात करने वाले हैं safai karmachari bharti 2024 के बारे में। नगर पालिका की तरफ से आज एक नए Notification को रिलीज किया गया है, जहां पर लगभग 24,000 पदों पर भर्ती की जानी है। काफी बड़ी संख्या में vacancy निकाली गई है। तो ये vacancy अक्टूबर महीने में निकाली गई थी, जिसका लास्ट डेट 6 नवंबर रखा गया था, लेकिन काफी बड़ी संख्या में भर्ती निकाली गई थी, 24,000 पदों पर भर्ती निकाली गई थी। लेकिन आवेदन कितना मतलब आया था, मात्र 75,000 आवेदन आया था। समझ सकते हो कि भाई इतनी बड़ी vacancy निकाली गई थी और सिर्फ 75,000 लोगों ने ही आवेदन किया था। अगर कोई रेलवे की नौकरी होती या किसी अदर डिपार्टमेंट की नौकरी होती तो अब तक करोड़ों में फॉर्म पार हो जाता। तो इसी कारण से यहाँ पर डेट को बढ़ाया गया है। तो आप लोग से मैं एक बात बोलना चाहूंगा, देखो आप लोग अगर कोई सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो आप लोग इसके लिए जरूर आवेदन करिए। ना कोई एग्जाम आप लोग से लिया जा रहा है और ना ही आप लोग का मतलब कोई एग्जाम कंडक्ट रहेगा और ना ही आप लोग से कोई क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, डायरेक्ट भर्ती की जा रही है। बस मानता हूं कि आप लोग की सैलरी थोड़ी कम रहेगी, 18 से 20 हजार सैलरी मिलेगी और आप लोग का जो काम रहेगा सफाई कर्मचारी का काम रहेगा। लेकिन बेरोजगार होने से अच्छा है कि आप लोग जरूर इसके लिए आवेदन करिए। और यही कारण है कि ये इनका मतलब एक नया Notification फिर से जारी किया गया है, जहां पर डेट को बढ़ाया गया है। तो समझ सकते हो भाई 24,000 पदों पर भर्ती की जानी है और आवेदन बिल्कुल भी नहीं आया, मात्र 75,000 लोगों ने आवेदन किया है। तो मैं आप लोग को डिटेल में बताऊंगा कि आप लोग को आवेदन करना कैसे, कौन-कौन आवेदन करेंगे। तो वीडियो में कंप्लीट बने रहिए, आप लोग को दिखाते हैं कौन-कौन आवेदन करेंगे, आवेदन करना कैसे, ये भी आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। सबसे पहले मैं आप लोग को इनके Notification को ओपन करके दिखाता हूं, आप लोग को मिल जाएगा मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ पर देखो ये इनका ओल्ड Notification है, तो आप लोग को सिंपली डाउनलोड करना है। यहाँ पर मैं आप लोग को लाइव दिखाता हूँ जो आप लोग का कितना पोस्ट निकाला गया है और यहाँ पर कौन-कौन आवेदन करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो safai karmachari bharti, यहाँ पर देख सकते हो 23,820 पदों के लिए भर्ती की जानी है। 185 नगरीय निकाय के लिए भर्ती मतलब निकाली गई। यहाँ पर देख सकते हो safai karmachari bharti, सीधी भर्ती, कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बना रखा था, वहां पर मैंने डिटेल में बताया था कौन-कौन आवेदन करेंगे। मैं आप लोगों को सिर्फ शॉर्ट में बता रहा हूं इसके लिए कौन-कौन आवेदन करेंगे। मैं आप लोगों को डायरेक्ट यहां पर आवेदन करना दिखाऊंगा। तो यहां पर देखो आप लोग ऑनलाइन आवेदन करेंगे इनके मतलब कि ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर आप लोग को पहले ओटीआर करना पड़ेगा, यहाँ वन टाइम आप लोग को रजिस्ट्रेशन पहले करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो आप लोग का मतलब बताया गया कहाँ कहाँ से कितनी vacancy निकाली गई है, तो आप लोग देख लेना। यहाँ पर आप लोग चार्ज देख लीजिए, मैंने इस पर एक फुल वीडियो बना दिया है, तो आप लोग से कोई क्वालिफिकेशन नहीं मांगा गया है। आप लोग यहाँ पर चार्ज देख लीजिए, आप लोग का यहाँ पर सिर्फ एक अनुभव लेटर लगेगा, यानी कि अनुभव प्रमाण पत्र आप लोग को बनाना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इनका नया Notification ओपन करके। तो आप लोगों को सिंपली मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इनके नए Notification का लिंक भी मैं आप लोग को वहां पर दे चुका हूं। सिंपली आप लोग को डाउनलोड करना है। यहाँ पर देख सकते हो जो आप लोग का डेट बढ़ाया गया, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख लीजिए 20/11/2024।
24 आप लोग का डेट कर दिया गया है बढ़ा करके। पहले इसका डेट यहाँ पर छः ग्यारह था, देख सकते हो ये जो पुराना डेट था इसका छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आप लोग आवेदन कर सकते थे। तो मैं आप लोग से फिर से एक बात बोलना चाह रहा हूं कि आप लोग आवेदन जरूर से करिए। ऑल इंडिया जॉब निकाला गया है, महिला पुरुष दोनों आवेदन करेंगे, तो आवेदन जरूर से करिए, कोई एग्जाम नहीं है, काफी सुनहरा मौका है। आप लोग का काम सिर्फ रहेगा जो सफाई कर्मचारी का रहेगा। तो भाई देखो सरकारी नौकरी भी आप लोग का है और सैलरी भी आप लोग को यहाँ पर अट्ठारह से बीस हजार तक दिया जा रहा है, ठीक है। कोई आप लोग का क्वालिफिकेशन भी नहीं मांगा जा रहा है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को आवेदन का भी लिंक प्रोवाइड कर दिया, डायरेक्ट आप लोग को वहां पर चलकर दिखाते हैं कि आवेदन करना कैसे है। तो आप लोग को सबसे पहले यहां पर आना, देख सकते हो S S O Rajasthan dot government dot in पर आप लोग को आना है, इनके ऑफिशियल पोर्टल पर। यहां पर देखो सबसे पहले क्या करना है कि आप लोग को लॉगिन करना है। लॉगिन करने से पहले देखो यहाँ पर S S O I D आप लोग को यहाँ पर डालकर लॉगिन करना पड़ेगा, पासवर्ड डालकर लॉगिन करना पड़ेगा। लेकिन इससे पहले आप लोग को क्या करना है कि रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग क्लिक करिएगा, यहां पर क्लिक करके देखो आप लोग यहां पर ये सिटीजन वाला आप लोग को ऑप्शन दिख रहा है, यहां पर क्लिक करिएगा, जन आधार से आप लोग को करना है, ठीक है। यहां पर देख सकते हो जन आधार आप लोग को मिलेगा और आप लोग को दूसरा गूगल का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को यहां पर क्या करना है, जन आधार पर आप लोग चाहो तो इससे भी कर सकते हैं। तो यहां पर आप लोग क्लिक करिएगा और यहां पर देखो आप लोग को फिल करके, जैसे आप लोग को यहां पर फिल कर देना और यहां पर फिल करके आप लोग को सिंपली नेक्स्ट कर देना है, ये आप लोग का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। फिर आप लोग को यहाँ पर लॉगिन पर आना है और जो आप लोग वहां पर S S O I D आप लोग वहां से जनरेट करेंगे, आप लोग को सिंपली यहां पर फिल कर देना है और फिल करके आप लोग को सिंपली पासवर्ड डालना, नीचे आप लोगों को कैप्चर डालना, आप लोग को सिंपली लॉगिन हो जाना है। लॉगिन के बाद आप लोग से यहां पर बोलेगा ओटीआर करने के लिए, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोलेगा। अगर आपने पहले कर रखा है तो आप लोग को एक ही बार करना है, ध्यान रखिएगा, आप लोग को दूसरी बार नहीं करना ओटीआर। उसी ओटीआर से आप लोग वहां पर लॉगिन होकर अपना पर्सनल डिटेल फिल करेंगे। तो आप लोग को कोई ज्यादा यहां पर परेशानी नहीं है। आप लोग को अगर कोई भी परेशानी फेस करनी पड़ती है आप लोग को आवेदन करने के टाइम, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आप लोग अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, पीसी से आप लोग कर सकते हो आवेदन। तो आप लोग जाइए जाकर सीधा मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, कोई भी प्रॉब्लम आप लोग को आती है आवेदन करने के टाइम। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, आवेदन जरूर से करिएगा। ऑल इंडिया जॉब निकाला गया है, राजस्थान रखा गया जॉब लोकेशन, लेकिन आवेदन आप लोग ऑल इंडिया से कर सकते हो, महिला पुरुष दोनों कर सकते हैं। तो आप लोग को अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूं फिर से अगले वीडियो में इसी तरह की न्यू जॉब की अपडेट ले।